हेलो स्टूडेंट्स, ये वीडियो class 11th वालों के लिए बहुत महत्वपूर्ण होने वाली है। इस वीडियो में मैं आपको उत्तराखंड बोर्ड Class 11th वालों का 2024 का मैथ का पेपर दिखाने वाला हूं। और साथ ही इस वीडियो में मैं आपको ये जो आपके मैथ के पेपर में क्वेश्चंस आए हुए हैं, इसमें से जो आपके 2025 के एग्जाम के लिए भी इम्पोर्टेंट क्वेश्चंस होने वाले हैं वो भी मैं आपको बता दूंगा। आप उन सभी क्वेश्चंस को 2025 के एग्जाम के लिए तैयार कर लेना, क्योंकि 11th class में मैथ में ज़्यादातर क्वेश्चंस हमारे रिपीट ही होते रहते हैं। ज़्यादातर हमारे एक नंबर वाले जो हमारे बहुविकल्पी वाले क्वेश्चंस आते हैं वही हमारे चेंज कर कर आते रहते हैं। जो हमारे लॉन्ग क्वेश्चन होते हैं 4 नंबर वाले और 5 नंबर वाले, वो ज़्यादातर मोस्ट रिपीटेड क्वेश्चंस ही आते रहते हैं। इसलिए आप ये जो मैं आपको 2024 का मैथ का प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर दिखा रहा हूँ, आप इस पेपर को 2025 के एग्जाम के लिए भी ज़रूर तैयार कर जाना। अगर आप इस पेपर की सोल्यूशन वीडियो भी देखना चाहते हो तो आप इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना और कमेंट कर कर मुझे बता देना। मैं जल्द से जल्द इस पेपर की सोल्यूशन वीडियो लेकर के आ जाऊंगा। तो class 11th वालों के मैथ के प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर को स्टार्ट करने से पहले अगर आप हमारे चैनल पर नए हो तो सबसे पहले जाकर आप चैनल को सब्सक्राइब कर लें और सबसे महत्वपूर्ण बेल आइकन को ऑल पर प्रेस कर लें, जिससे क्या है मैं जब भी इसी तरीके से और भी सब्जेक्ट के प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर या उनके सोल्यूशन के ऊपर वीडियो अपलोड करूं तो उसकी नोटिफिकेशन आपके पास सबसे पहले जा सके। अब हम देखते हैं कि 2024 के पेपर में ऐसे कौन-कौन से क्वेश्चंस हैं जो कि आपके इस साल भी आ सकते हैं। जैसे कि यहाँ पर भी आपको लिखा हुआ दिख ही रहा होगा, वार्षिक परीक्षा 2024 गणित का यह हमारा पेपर है class 11th वालों का, और ये हमारा 3 घंटे का होता है और 80 नंबर का होता है। इसमें हमें 24 क्वेश्चंस दे रखे होते हैं और वो किस किस प्रकार से दे रखे होते हैं वो यहाँ पर मैं आपको बता देता हूँ। ये जो आपका पहला क्वेश्चन होता है इसमें हमें 8 बहुविकल्पीय क्वेश्चन दे रखे होते हैं। तो 2 क्वेश्चन हमें अभिकथन और कारण वाले दे रखे होंगे जो कि आपके किसी भी चैप्टर से पूछे जा सकते हैं और वो हर साल नए आते हैं, इस बात का आप ध्यान रखना। तो यहाँ पर पहले मैं आपको बहुविकल्पीय क्वेश्चंस दिखा देता हूँ। और ये जो हमारे बहुविकल्पीय क्वेश्चंस होते हैं ये भी हमारे नए ही आते हैं, ज़्यादातर बहुत ही कम क्वेश्चंस होते हैं एक नंबर में जो कि हमारे दोबारा रिपीट हो जाए। जैसे कि हमें पहले क्वेश्चन में एक समुच्चय दे रखा है, हमें इसके यहाँ पर उप समुच्चयों की संख्या बतानी है। इस तरीके के क्वेश्चंस आपके 2 नंबर में भी आ सकते हैं, इसलिए आप इस तरीके के क्वेश्चंस को पहले चैप्टर से जरूर तैयार करके जाना।
ऐसे ही हमारा दूसरा बहुविकल्पीय क्वेश्चन है और ये हमारा तीसरा बहुविकल्पीय क्वेश्चन है। और जो इसका तीसरा बहुविकल्पीय क्वेश्चन है, दीर्घवृत्त का जो हमें यहाँ पर समीकरण दे रखा है, इस तरीके के क्वेश्चन आपके लॉन्ग क्वेश्चन के लिए भी मोस्ट इंपॉर्टेंट है। तो यहाँ पर हमें चार ऑप्शन दे रखे हैं, इन चार ऑप्शन में बताना है कि कौन सा हमारा सही वाला ऑप्शन होगा। तो इसको आप खुद सॉल्व कर लेना। अगर आपको सोल्यूशन चाहिए हो तो ज़्यादा से ज़्यादा आप कमेंट करना, तो मैं इसकी सोल्यूशन वीडियो जल्द से जल्द लेकर के आ जाऊंगा। पहले यहाँ पर मैं आपको बहुविकल्पीय क्वेश्चंस और निश्चित उत्तरीय वाले क्वेश्चंस जल्दी जल्दी दिखा देता हूँ। उसके बाद में मैं यहाँ पर आपको चार नंबर वाले और पाँच नंबर वाले क्वेश्चंस दिखाऊंगा जो कि हमारे साल भी आ सकते हैं। और साथ ही इस वीडियो के बाद में class 11th वालों के लिए मैथ के मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस की वीडियो भी आने वाली है, इसलिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर कर रख लें, जिससे जब मैं वीडियो अपलोड करूं तो उसकी नोटिफिकेशन आपके पास सबसे पहले जा सके। ऐसे ही हमें अगला बहुविकल्पीय क्वेश्चन दे रखा है, यहाँ पर आपको ये सारे के सारे दिख रहे होंगे। तो इसमें जो आपका ये आई की पावर फोर वाला है और ये जो हमें यहाँ पर दे रखा है ए इंटरसेक्शन बी वाला, ये आपके आते रहते हैं, तो आप इन क्वेश्चंस को जरूर देख करके जाना। अब देखते हैं हम इसमें आगे और क्वेश्चंस को, और यहाँ से आप हाथों हाथ सभी क्वेश्चंस को नोट भी करते रहना। और जो मैंने आपको अभिकथन और कारण वाले क्वेश्चंस बताए थे वो आपके यहाँ से स्टार्ट हो जाएंगे। ये आपके दो क्वेश्चंस दे रखे हैं जो कि आपको यहाँ पर दिख रहे होंगे। और ये जो आपके पेपर का पैटर्न है सेम ये आपका क्लास ट्वेल्थ में भी रहने वाला है। ये हमें यहाँ पर अभिकथन और कारण वाला जो हमारा पहला क्वेश्चन था उसके हमें यहाँ पर ऑप्शन दे रखे हैं। ऐसे ही हमारा अगला क्वेश्चन है और इसके ऑप्शन हमारे यहाँ पर दे रखे हैं। और ये शायद हमारा एक एग्जाम्पल है जो कि हमारा इंपॉर्टेंट है, तो ये आपका क्वेश्चन में भी आ सकता है दो नंबर में। तो आप इस तरीके के क्वेश्चंस को जरूर तैयार कर जाना। अब यहाँ से हमारे निश्चित उत्तरीय वाले क्वेश्चन स्टार्ट हो जाएंगे। यह है दूसरा, तीसरा, चौथा, पांचवा, छठा और सातवां। अब इन क्वेश्चंस में मैं यहाँ पर आपको बता देता हूँ कि कौन से क्वेश्चन आपके 2025 के एग्जाम के लिए भी मोस्ट इंपॉर्टेंट रहने वाले हैं। ये जो आपका सातवां क्वेश्चन है ये आपका मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आप इस क्वेश्चन को जरूर तैयार कर जाना। ऐसे ये जो आपका पांचवा क्वेश्चन है गुणोत्तर श्रेणी वाला, ये भी क्वेश्चन आपका मोस्ट इंपॉर्टेंट है एक नंबर के लिए, तो आप इसको भी एक बार देख लेना। करके आप सभी क्वेश्चंस को जाना, जो यहाँ पर मैं क्वेश्चंस बता रहा हूँ उनको आप ढंग से देख करके जाना। और एक नंबर वाले क्वेश्चंस में प्रायिकता वाले चैप्टर से एक क्वेश्चन जरूर पूछा जाता है। अब वो क्वेश्चन हमारा बहुत आसान होता है, आराम से आप उस क्वेश्चन को कर भी लेंगे, लेकिन आप ढंग से तैयार करके जाना प्रायिकता वाले चैप्टर को।
आसान चैप्टर है, आराम से आपके नंबर पक्के हो जाएंगे और क्वेश्चन उस चैप्टर से जरूर आते हैं हमारे। अब यहाँ से हमारा सेक्शन बी स्टार्ट हो जाएगा। ये हमारा आठवां क्वेश्चन, नौवां क्वेश्चन, दसवां क्वेश्चन और ग्यारहवां क्वेश्चन। इन क्वेश्चंस में ये जो हमारे आठवां क्वेश्चन और नौवां क्वेश्चन है, ये दोनों ही क्वेश्चंस हमारे मोस्ट इम्पोर्टेंट हैं। आप इन दोनों ही क्वेश्चंस को जरूर पढ़ करके जाना, बहुत बढ़िया क्वेश्चन है और अक्सर रिपीट होते रहते हैं। और ये जो आपका ग्यारहवां क्वेश्चन है जिसमें हमसे पूछ रखा है यदि ए और बी परस्पर अपवर्जी घटनाएं हैं तो यहाँ पर हमें ए या बी ज्ञात करना है। तो ये क्वेश्चन भी आपका मोस्ट इम्पोर्टेंट है, आप इस क्वेश्चन को भी जरूर देख करके जाना कि इस तरीके के क्वेश्चन को हम किस तरीके से सॉल्व कर सकते हैं, क्योंकि डिजिट चेंज होकर के आ सकती हैं लेकिन क्वेश्चन आपका यही आएगा। अब मैं आपको आगे और क्वेश्चंस भी दिखा देता हूं। अब ये हमारा क्वेश्चन नंबर बारह, क्वेश्चन नंबर तेरह और क्वेश्चन नंबर चौदह। अब इन क्वेश्चंस में मैं यहाँ पर आपको बता देता हूँ कि कौन से क्वेश्चन आपके इस साल भी आ सकते हैं। दो नंबर में ही जो मैं दोनों क्वेश्चंस दे रखे हैं, अथवा वाला भी और ऊपर वाला भी, दोनों क्वेश्चन आपके इस साल भी आ सकते हैं। दो नंबर में मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है हमारे दोनों ही, तो आप इन क्वेश्चंस को जरूर देख करके जाना। अब यहाँ से हमारा सेक्शन सी भी स्टार्ट हो जाएगा और ये हमारे चार चार नंबर वाले क्वेश्चंस हैं। तो ये जो आपका अथवा वाला क्वेश्चन है, टेन वाला, ये आपका बहुत बढ़िया क्वेश्चन है और ये क्वेश्चन आपका पाँच नंबर में भी आ सकता है। तो आप इस क्वेश्चन को दो हज़ार पच्चीस के एग्जाम के लिए जरूर देख लेना। अब मैं आपको चार नंबर वाले और क्वेश्चंस भी दिखा देता हूँ। ये जो आपका क्वेश्चन नंबर पंद्रह और क्वेश्चन नंबर सोलह, क्वेश्चन नंबर पंद्रह हमारा मोस्ट, मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। आप इस क्वेश्चन को पाँच नंबर के लिए भी तैयार कर कर जा सकते हैं, ये आपको एग्जाम में जरूर मिल जाएगा। और साथ ही ये जो आपका क्वेश्चन नंबर सोलह है प्रायिकता वाला, जैसे मैंने आपको बताया था कि प्रायिकता वाले चैप्टर से क्वेश्चन जरूर पूछे जाएंगे, आप उस चैप्टर को ढंग से तैयार कर लेना। इजी क्वेश्चन ही होंगे, ज़्यादा मुश्किल क्वेश्चन नहीं होंगे। अगर आप इस क्वेश्चन को नहीं कर सकते तो इसके अथवा में भी हमें एक क्वेश्चन दे रखा है, वो मैं आपको आगे दिखा देता हूँ और वो क्वेश्चन हमारा मोस्ट इम्पोर्टेंट है।
जो कि आपको यहाँ पर दिख ही रहा होगा। ये क्वेश्चन हमारा मोस्ट इंपोर्टेंट है और 2025 के एग्जाम में भी आ सकता है। और इसके बाद में ये जो आपका क्वेश्चन नंबर 17 और क्वेश्चन नंबर 18 दोनों ही क्वेश्चंस हमारे मोस्ट मोस्ट इंपोर्टेंट हैं। और ये जो आपका सत्रहवां क्वेश्चन है ये हमारा ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और पाँच नंबर में भी आ सकता है, तो आप इस क्वेश्चन को जरूर देख लेना एक बार। अब यहाँ से हमारा सेक्शन डी स्टार्ट हो जाएगा। अब हम देखते हैं आगे पाँच नंबर वाले क्वेश्चंस को। क्वेश्चन नंबर 19, क्वेश्चन नंबर 20 और क्वेश्चन नंबर 21। अब इन तीनों ही क्वेश्चंस में ये हमारे पाँच पाँच नंबर वाले हैं। इन तीनों क्वेश्चंस में ये जो हमारा क्वेश्चन नंबर 21 है ये हमारा मोस्ट मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। आप इस क्वेश्चन को 2025 के एग्जाम के लिए भी जरूर तैयार करके जाना, ये अक्सर एग्जाम में रिपीट होता रहता है। अब यहाँ से आप इन क्वेश्चंस को नोट भी कर लें। और इसके अथवा में भी हमें एक क्वेश्चन दे रखा है और ये क्वेश्चन भी हमारा मोस्ट इंपोर्टेंट है और बहुत इजी क्वेश्चन है। इस क्वेश्चन में हमें यहाँ पर एक ट्रिक का यूज करना होता है और आराम से इस क्वेश्चन का आपका आंसर आ जाएगा। तो आप इस क्वेश्चन को इस साल के लिए भी जरूर तैयार कर जाना। अब यह हमारा नेक्स्ट बाईसवां क्वेश्चन, तो ये जो आपका ऊपर वाला क्वेश्चन है गुणोत्तर माध्य और समांतर माध्य वाला, आप इस क्वेश्चन को जरूर तैयार करके जाना। ये हमारा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और पाँच नंबर आराम से आपके एग्जाम में पक्के हो जाएंगे। हाथों वाले क्वेश्चन को भी आप देख लेना, लेकिन ज़्यादा चांसेस एएम और जीएम वाले क्वेश्चन के हैं। ये हमारे पास क्वेश्चन नंबर 23 और ये हमारे पास है क्वेश्चन नंबर 24। तो इसमें ये जो आपके पास 24वां क्वेश्चन है अम्ल वाला, ये हमारा मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। और इस तरीके के तीन क्वेश्चंस हैं, तीन में से कोई भी हर साल रिपीट होता रहता है। एक या दो उदाहरण हैं और कुछ हमारे क्वेश्चन हैं, वो मैं आपको इंपॉर्टेंट क्वेश्चन वाली वीडियो में बता दूंगा, लेकिन आप इस अम्ल वाले क्वेश्चन को जरूर तैयार कर लेना, ये आपका हर साल आता रहता है। जैसे ये आपका 45% अम्ल वाला आया हुआ है, तो इसके अलावा शायद दो क्वेश्चंस और बचते हैं, आप उनको जरूर तैयार कर लेना 2025 के एग्जाम के लिए, ये आपको एग्जाम में मिल जाएंगे। और ये जो आपका अथवा वाला क्वेश्चन है 24वें क्वेश्चन के अथवा में जो हमें दे रखा है, आप इस तरीके के क्वेश्चन को भी जरूर तैयार कर जाना, इस तरीके के क्वेश्चंस भी आपके एग्जाम में आते रहते हैं। तो ये था आपका मैथ का 2024 का पेपर, जो कि मैं यहाँ पर आपको दिखा चुका हूँ। और जो जो क्वेश्चंस आपके 2025 के एग्जाम के लिए मोस्ट इम्पोर्टेंट रहने वाले हैं वो ही मैं यहाँ पर आपको बता चुका हूँ। तो आप इन सभी क्वेश्चंस को ज़रूर तैयार कर लेना। और इस पेपर के किसी भी क्वेश्चन में अगर आपको कोई भी डाउट हो तो आप कमेंट कर कर पूछ लेना, वहाँ पर मैं आपको बता दूंगा। तो ये था हमारा उत्तराखंड बोर्ड Class 11th वालों का 2024 का मैथ का पेपर, जो कि मैं यहाँ पर आपको दिखा चुका हूँ। और साथ ही जो क्वेश्चंस हमारे मोस्ट इम्पोर्टेंट हैं 2025 के एग्जाम के लिए, वो सभी क्वेश्चंस मैं यहाँ पर आपको बता चुका हूँ। और साथ ही अगर आपको इस पेपर की सोल्यूशन वीडियो भी चाहिए हो तो आप इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना और कमेंट कर कर ज़रूर बताना अगर आपको इस पेपर की सोल्यूशन वीडियो चाहिए हो तो। और अगर आपको किसी और सब्जेक्ट का भी प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर चाहिए हो तो आप इस वीडियो में कमेंट कर देना, उस सब्जेक्ट के प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर के ऊपर मैं जल्द से जल्द वीडियो लेकर के आ जाऊंगा, क्योंकि अब क्लास टेंथ वालों के भी और क्लास ट्वेल्थ वालों के भी बोर्ड एग्जाम खत्म हो चुके हैं, तो आपके पेपर जल्दी स्टार्ट हो जाएंगे। इसलिए आप इस पूरे पेपर को ढंग से तैयार कर लेना। और अगर आप हमारे चैनल पर नए हो तो सबसे पहले जाकर आप चैनल को सब्सक्राइब कर लें और सबसे महत्वपूर्ण बेल आइकन को ऑल पर प्रेस कर लें, जिससे क्या है मैं जब भी इसी तरीके से और भी सब्जेक्ट के प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर या उनकी सोल्यूशन वीडियो अपलोड करूं तो उसकी नोटिफिकेशन आपके पास सबसे पहले जा सके। तो मिलते हैं फिर हम नेक्स्ट वीडियो में, तब तक आप इस वीडियो को लाइक करें, कमेंट करें, कमेंट कर कर हमें बताएं कि आपको किसी और सब्जेक्ट के प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर चाहिए या नहीं चाहिए। और इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ शेयर करना बिल्कुल ना भूलें और नेक्स्ट वीडियो का वेट करें।